vat Savitri Vrat 2024 में कब है vat Savitri Vrat katha? Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन है उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। वट सावित्री का व्रत दो बार मनाया जाता है, एक अमावस्या को और दूसरा पूर्णिमा को। 2024 में वट सावित्री का व्रत 4 जून से आरंभ होगा और 6 जून को अमावस्या के दिन पूर्ण होगा और दूसरा 19 जून से आरंभ होगा और 21 जून को पूर्णिमा के दिन पूर्ण होगा। Vat Savitri Vrat Katha, Vat Savitri Vrat story. भद्र देश के राजा की कोई संतान नहीं थी। संतान प्राप्ति के लिए वे 18 साल तक यज्ञ और तपस्या करते रहे। उनकी तपस्या से सावित्री देवी प्रसन्न हुई और उन्हें संतान के रूप में एक रूपवान, गुणवान और तेजस्वी कन्या होने का वरदान दिया। देवी के वरदान से राजा के घर एक कन्या का जन्म हुआ। राजा ने उस कन्या का नाम सावित्री रखा। सावित्री की शादी की उम्र होने पर राजा को अपनी कन्या के लिए कोई योग्य वर नहीं मिल रहा था। एक दिन सावित्री तपोवन गई। वहां उसने एक सुंदर युवक को देखा जिसका नाम सत्यवान था। सत्यवान साल्व देश के राजा धूमसेन का पुत्र था। धूमतसेन के अंधे होने की वजह से उन्हीं के मंत्रियों ने उसका राज्य हड़प लिया, इसीलिए वे जंगल में अपनी पत्नी और पुत्र के साथ जीवन व्यतीत कर रहे थे। सावित्री ने सत्यवान और उसके पिता के बारे में अपने पिता को बताया और सत्यवान से विवाह करने की इच्छा जताई। सावित्री के पिता अपनी पुत्री की इच्छा को पूरा करने के लिए तपोवन जंगल गए। वहां पहुंचकर राजा ने सत्यवान के पिता से मिले और उन्हें अपनी बेटी सावित्री के लिए उनके पुत्र सत्यवान से विवाह का प्रस्ताव दिया। सावित्री के पिता की बात सुनकर सत्यवान के पिता ने बड़े ही निराश मन से कहा, राजन, मुझे आपका प्रस्ताव मंजूर है। मेरा पुत्र सत्यवान बहुत ही बलवान, गुणवान और धर्मात्मा है। इस विवाह से मुझे कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन ऋषि नारद ने मुझे बताया है कि सत्यवान अल्प आयु है, जिसकी अगले वर्ष अमावस्या के दिन मृत्यु हो जाएगी। इसीलिए मैं आपसे विनती करता हूँ कि आप किसी और युवक से अपनी पुत्री का विवाह करवा दीजिए। उनकी बात को सुनकर सावित्री और उनके पिता काफ़ी निराश हुए। तब सावित्री ने कहा, मैंने अपने मन से सत्यवान को अपना पति मान लिया है, इसीलिए मैं किसी और से विवाह नहीं कर सकती। सावित्री की जिद के सामने सबको झुकना पड़ा। सावित्री और सत्यवान का विवाह हो गया। विवाह के उपरांत सावित्री पूरे तन मन से अपने पति सत्यवान और सास ससुर की सेवा करने लगी। इसी तरह एक वर्ष का समय निकल गया और सत्यवान की मृत्यु का दिन करीब आने लगा। जैसे जैसे दिन कट रहे थे, सावित्री का मन उदास रहने लगा। तब ऋषि नारद ने सावित्री को बताया कि अमावस्या के तीन दिन पहले देवी सावित्री का उपवास करने और वट के पेड़ की पूजा करने से सत्यवान की आयु को बढ़ाया जा सकता है। नारद जी के कहने के अनुसार सावित्री ने सत्यवान की मृत्यु वाले दिन से तीन दिन पहले देवी सावित्री के नाम का उपवास किया और वट के पेड़ की पूजा करने लगी। साथ ही अपने पितरों का पूजन भी करने लगी। देखते ही देखते धीरे धीरे ये तीन दिन निकल गए और अमावस्या का दिन आ गया। रोज की तरह ही अमावस्या के दिन सत्यवान जंगल में लकड़ियाँ काटने के लिए जाने लगा। तब तब सावित्री ने कहा कि मैं भी आपके साथ जंगल में चलूंगी। सावित्री भी सत्यवान के साथ जंगल में गई। लकड़ियाँ काटने के लिए जब सत्यवान पेड़ पर चढ़े तो उनके सिर में तेज दर्द होने लगा। सत्यवान की बात को सुनकर सावित्री समझ गई कि उनकी मृत्यु का समय आ गया है। वहीं जंगल में एक वट के पेड़ के नीचे सत्यवान का सिर अपनी गोद में रखकर सहलाने लगी। कुछ ही समय में सावित्री के सामने अनेक यमदूतों के साथ यमराज खड़े थे और वे सत्यवान के प्राण अपने साथ लेकर जाने लगे। तब सावित्री भी यमराज के पीछे पीछे जाने लगी। यमराज ने सावित्री को बहुत समझाने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि ये तो पहले से ही लिखा हुआ है, मैं तो बस अपना कर्म कर रहा हूँ। लेकिन सावित्री ने यमराज की बात नहीं मानी और उनके पीछे पीछे चलती रही। सावित्री की निष्ठा और पति के लिए उनका प्रेम देखकर यमराज बहुत प्रसन्न हुए और उन्होंने सावित्री को वरदान मांगने मांगने के लिए कहा। यमराज की बात सुनकर सावित्री ने कहा, हे प्रभु, मेरे सास ससुर अंधे हैं, आप उनकी आँखों की रोशनी वापस करने का वरदान दीजिए। यमराज ने कहा, ठीक है, ऐसा ही होगा, परंतु अब तुम घर जाओ। ऐसा कहने के बाद यमराज फिर आगे बढ़े, परंतु उन्होंने देखा कि सावित्री अभी भी उनके पीछे पीछे चल रही है। यमराज ने सावित्री को वापस जाने के लिए कहा, लेकिन सावित्री ने मना कर दिया। सावित्री ने यमराज से कहा कि वे अपने पत्नी व्रत का पालन कर रही है, इसीलिए उनके पति जहां जाएंगे वे भी उनके साथ जाएगी। सावित्री की इस बात को सुनकर यमराज प्रभावित हुए। उन्होंने सावित्री को एक और वरदान मांगने के लिए कहा। सावित्री ने कहा, मेरे ससुर साल्व देश के राजा थे, लेकिन किसी ने उनका राज्य छीन लिया है, आप उन्हें उनका राज्य वापस दें। यमराज ने सावित्री के इस वरदान को भी पूरा कर दिया और फिर से सत्यवान के प्राण को लेकर चलने लगे, लेकिन अब भी सावित्री उनके पीछे चली आ रही थी। यमराज ये देख हैरान हो गए। सावित्री से इसका कारण पूछा तो सावित्री ने बताया कि एक पत्नी का फर्ज है कि वो वहीं रहेगी जहां उसका पति रहेगा। सावित्री की बात सुनकर यमराज बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने कहा, पुत्री, तुम बहुत ही पतिव्रता हो, इसीलिए मैं तुम्हें तीसरा वरदान भी देने को तैयार हूँ। मांगो, क्या मांगना चाहती हो? तब सावित्री ने कहा, हे प्रभु, यदि आप मुझे कुछ देना ही चाहते हैं तो मुझे सौ पुत्रों की माँ होने का आशीर्वाद दे दे। सावित्री के इस वरदान को सुनते ही यमराज ने कहा, पुत्री, अब घर जाओ, मैं तुम्हें ये तीसरा वरदान भी देता हूँ। तुम सौ साहसी और पराक्रमी संतानों की माँ बनोगी। यमराज के इस वरदान को सुनकर सावित्री ने कहा, हे प्रभु, मैं एक सनातन धर्म को मानने वाली नारी हूँ और आर्य कुल में जन्मी हूँ, इसीलिए मेरी जीवन में एक ही पति होंगे, वे सत्यवान हैं। इसीलिए आपको अपने वरदान को पूरा करने के लिए मेरे पति को जीवित करना होगा। सावित्री की बात सुनकर यमराज ने सत्यवान के प्राण को वापस छोड़ दिया और सावित्री से कहा, पुत्री, अब वापस उसी वट के पेड़ के नीचे जाओ जहां पर तुम्हारे पति का शरीर पड़ा है। मैंने सत्यवान के प्राण को छोड़ दिया और तुमको सौ संतानों के साथ ही अखंड सौभाग्यवती होने का वरदान भी दिया। यमराज की बात सुनकर सावित्री वापस उस वट के पेड़ के पास पहुंची जहां पर उसके पति का शरीर पड़ा था। वे सत्यवान के करीब पहुंची तो उसने देखा कि सत्यवान जिंदा हो गया है। फिर स-, सावित्री और सत्यवान जंगल के बाहर निकले और स-, साल्व देश पहुंचे। वहां पहुंचकर सावित्री ने देखा कि अब उसके ससुर को उनका राज्य फिर से मिल गया है और उनकी आंखों की रोशनी भी वापस आ गई है। तभी से हर साल ज्येष्ठ मास की अमावस्या के दिन वट सावित्री व्रत को मनाया जाने लगा। इस दिन पूरे विधि विधान से वट के पेड़ की पूजा अर्चना की जाती है और सुहागन महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र की कामना करती हैं। हेलो एवरीवन, कैसा लगा आप सभी को हमारा ये vat savitri vrat katha? प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.